Hello, welcome to Ken Studies. आज हम NCERT Ancient History यानी कि themes in Indian history part one का चैप्टर नंबर थ्री देखेंगे। आज का जो थीम है वो है Kinship, Caste and Class, यानी जो आपका बंधुत्व, किनशिप का मतलब बंधुत्व या संबंधी, कास्ट जाति या और क्लास, अर्ली सोसाइटी। तो आज हम सोसाइटी के बारे में देखेंगे। जो चैप्टर नंबर टू था उसमें किंग्स था, kings, farmers and towns, economical, economic and social life था। तो आज आगे बढ़ेंगे तो किंग से ब्रॉड कंटूर से लेकर के सोसाइटी किस ढंग से था, ये सोसाइटी के बारे में आज हम देखेंगे, परिवार और जाति के बारे में देखेंगे। ये देखो, इसमें कह रहा ना कि in the previous chapter we saw that there were several changes in economic and political life between circa 600 BC to 600 CE. Some of these changes influenced societies as well. For instance, the ex-, extension of agriculture into forested areas transformed the lives of forest dwellers. Craft specialists often emerged as distinct special group. The unequal distribution of wealth sharpened social differences. तो देखो, शुरू में क्या था कि पॉपुलेशन बहुत कम था, सस्टेनेंस लिविंग चल रहा था, लेकिन जैसे जैसे जो बड़े किंगडम बनते गए, जो महाजनपदा बनते गए, तो उसके लिए आर्मी चाहिए, वॉर फाइट करना था और सारी चीजें। तो क्या है कि एग्रीकल्चर लैंड को बढ़ा, बढ़ाया गया। तो एग्रीकल्चर लैंड को जो नॉर्मल एग्रीकल्चर लैंड थे उसके अलावे जो जंगल में जो जमीन थे, जंगलों को भी साफ करके जमीन बनाया गया, उस पर खेती किया जाने लगा। तो बहुत से जो ड्वेलर्स, जो, अ, फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, जो जंगल में रहते थे, वो भी कृषि में पार्टिसिपेट करने लगे। देखो, एक जगह था ना कि जातक कथा में कि कुछ लोग जो थे ऑपरेशन यानी कि, अ, शोषण के कारण, राजाओं के शोषण के कारण कुछ लोग जंगलों में शिफ्ट करने लगे, तो वो आदिवासी कहलाए। तो उसमें से कुछ लोग फिर एग्रीकल्चर भी करने लगे। और फिर जो आपके आर्ट एंड क्राफ्ट स्पेशलिस्ट यानी कि जो, अ, ये थे कारीगर थे, वो धीरे-धीरे करके एक डिस्टिंक्ट सोशल ग्रुप में बनने लगे। अब देखो, कुछ का व्यवसाय जो है, कुछ का ट्रेड्स जो है, जो अच्छा चला तो वो पावरफुल होते गए, उनके पास अधिक धन होता गया, और कुछ लोग जो पिछड़ते गए तो क्लास डिफरेंस स्टार्ट हुआ। शुरू में जस्ट इमेजिन करो कि जब शुरू में सोसाइटी थी तो सब हंटर और गैदरर्स थे, तो उसमें कोई बड़े और छोटे होने की जरूरत नहीं है। शिकार मान के चलो कि एक बड़े जानवर का शिकार करना है तो सारे लोग मिल करके शिकार करेंगे और उसको मिल बांट करके खाएँगे। लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, एग्रीकल्चर बढ़ता गया, तो एग्रीकल्चर सरप्लस जिसके पास, जिसने अधिक, अ, खेती की, अधिक सरप्लस हुआ, फिर जो ट्रेड्स करने लगा, जो क्राफ्टमैन थे, तो उनके पास जो हुआ कि अधिक पैसे कुछ के पास जमा होने लगे, तो there was difference in society. Historian often use textual, uh, textual traditions to understand these processes. Some texts lay down norms of social behavior, others describe and occasionally comment on wide range of social situations and practices. We can also catch a glimpse of some social actions from inscriptions. तो देखो जो इंस्क्रिप्शन से भी और जो टेक्स्ट, देखो ये अब जो ड्यूरेशन हम चल रहे हैं तो इसमें देखोगे कि वेदा वगैरह की रचना की जा चुकी है, फिर अब, अब ऋग्वेद तो इसके पहले वाले फेज में ही, इसमें अन्य वेद जो थे उसकी रचना की जा चुकी है। फिर उसके बाद देखोगे इसमें महाभारत, रामायण ये काल, अ, में रचना हो चुकी है, बहुत सारे उपनिषद की रचना हो चुकी है। तो अब जो है लिटरेरी सोर्स बहुत मात्रा में उपलब्ध है। As we will see, each text and inscriptions was written from the perspective of a specific social categories. So we need to keep in mind who composed what and for whom. We also need to consider the language used and the ways in which the text circulated. Used carefully, text allow us to piece together the attitudes and practices that shaped social history. यानी कि किसने रचना की और किसके लिए रचना की, ये भी अंतर पड़ता है, और उसके बाद किस लैंग्वेज में यूज किया गया है ये भी अंतर पड़ता है। जैसे एक महाभारत के बारे में, तो देखो महाभारत दुनिया का सबसे बड़ा काव्य है, इसमें हंड्रेड थाउजेंड यानी कि वन लाख जो वर्सेस है, यानी दो लाख लाइनें हैं एक वर्ष में। नॉर्मली जो एक्सेप्टेड है वो टू लाइंस है, ठीक है। तो, uh, depictions of a wide range of social categories and situations, we draw on one of the richest text of the subcontinent. It was composed over a period of about, uh, thousand years, 500 BC onwards. देखो महाभारत का पहले जैसे है कि, uh, ये आपका जय, ठीक है, ये जय संहिता बोला जाता था। फिर आप देखो भारत हुआ तो पहले सबसे पहले जो है कि जय संहिता, तो इसमें पहले शुरू में 8000 था, 8000 वर्सेस, फिर उसके बाद 24,000 वर्सेस हुए, फिर फाइनली जब महाभारत जिसको कहते हैं, ये जो है जो 24 हुआ उसे भारत कहते हैं, और जो महाभारत है वो उसमें आपका 1 लाख वर्सेस है, ठीक है। तो वो जो है कि बहुत सारे चीजों को सोसाइटी में, अ, जो प्रिवेलिंग था वो सारी चीजों को मोर और लेस 1 लाख लाई-, अ, वर्सेस बहुत ज्यादा होता है। तो ऑलमोस्ट इसमें आदि पर्व मीन्स परिवार से लेकर के युद्ध, राज्य, राजनीति, सारी की सारी चीजों को इसमें डिस्क्राइब। इनफैक्ट देखोगे इसी का पार्ट जो आपका गीता है, जो भगवान लॉर्ड कृष्ण कहा जाता है कि लॉर्ड कृष्ण जो है वो अर्जुन को सुनाते हैं, तो वो भी इसी का पार्ट है।
The critical edition of the Mahabharata. देखो महाभारत जो है वो बहुत सारे एडिशन में उपलब्ध है, तो लेकिन इसमें एक महाभारत के बारे में बोलता है जो कंपाइल किया गया ओवर 50 इयर्स आपका लगा। कह रहा कि one of the most ambitious project of scholarship began in 1919 under the leadership of a noted Indian Sanskritist V S Sukthankar. तो वी एस सुक्तांकर जो थे एक टीम को कंप्राइज किया जिसमें डोजेंस ऑफ स्कॉलर थे और उसको एक महाभारत का प्रॉपर ऑथेंटिक जो है वो तैयार करने की कोशिश की। तो team worked out a method of comparing verses from each manuscript. Ultimately they selected the verses that appeared common to most versions and published these in several volumes, running into over 13,000 pages. The project took 47 years to complete. समझ सकते हो कि 47 years एक लॉन्ग टाइम होता है और 13,000 पेज। तो इन्होंने क्या किया कि बहुत सारे जो भी मैन्युस्क्रिप्ट्स, जो भी रिटर्न डॉक्यूमेंट्स, जो भी जहां चीजें मिले उन चीजों को ये किया। अब उन्होंने उस स्टोरी को ऑथेंटिक माना जो बहुत कुछ चीजों में कॉमन मिले। अब महाभारत वगैरह रामायण वगैरह का देखो एन नंबर ऑफ वर्जन्स मिलते हैं, कश्मीर से लेकर के केरल तक, तमिलनाडु और, अ, नेपाल, हर जगह ये मिलते हैं। तो उसमें से जो कुछ कॉमन मिले वो ह-, उसको लिया गया, ठीक है। नेक्स्ट है इन अ सेंस this very, जो बहुत सारे इसमें वेरिएशन दिए गए तो उसमें उस वेरिएशन को भी ऐड किया गया। In a sense these variations are reflective of the complex processes that shaped early and later social, sorry, uh, social आपका histories. Through dialogues between dominant traditions and resilient local ideas and practices, these dialogues are characterized by moments of conflict as well as consensus. तो जो वो इवोल्व हुआ एक लॉन्ग टर्म में, क्योंकि देखो आपने अर्ली, अ, में देखा कि जो महाभारत है वो 1000 इयर्स करीब लिखे गए, शुरू में 8000, उसके बाद आपको, अ, 24,000, उसके बाद आपका 1 लाख वर्सेस यानी 100,000। तो इसमें एक लंबा समय लगा, तो बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट, कंसेंसस, बहुत सारी चीजों को ऐड किया गया। Our understanding of these processes is derived primarily from text written in Sanskrit by and for the Brahmanas. When issues of social history were explored for the first time by historians in the 19th and 20th century, they tended to take this text at face value, believing that everything that was laid down in this text is actually practiced. तो देखो एक सर्टेन टाइम बाद उन्होंने जो संस्कृत वाले टेक्स्ट था तो बहुत सारे चीजों को ऑब्जर्व करने के बाद एक जो संस्कृत वाला जो चीजें था उसको उन लोगों ने ऑथेंटिक माना और ये माना कि ये सिर्फ लिखे हुए नहीं, एक्चुअल में ये प्रैक्टिस किए जाते थे। Subsequently, scholars began studying other traditions from works in Pali, Sanskrit and Tamil. These studies indicated that the ideas contained in normative Sanskrit text were on the whole recognized as authoritative, they were also questioned and occasionally even rejected. It is important to keep this in mind as we examine how historians reconstruct social history. तो देखो जो भी आप हिस्टोरियंस हैं बीट एंड पीसेस में कनेक्ट करके हमारे लिए ये प्रोड्यूस करते हैं, तो जब जस्ट आप दे, देखा ना कि एक प्रोजेक्ट था उसमें डोजेंस ऑफ हिस्टोरियंस लगे थे और वो 47 इयर्स लगा उसको कंपाइल करने में। नेक्स्ट है किनशिप एंड मैरिज, जो आपका परिवार है, बंधुत्व है, उस वो और marriage, many rules and varied practices. अब है कि find finding out about family. We often take family life for granted. जो फैमिली लाइफ को ना सैक्रोसैंक्ट कहते हैं कि एक प्रॉपर जो पवित्रता का बंधन जिसको कहते हैं। However, you may have noticed that not all families are identical. They vary in terms of numbers of members, their relationship with one another, as well as the kinds of activity they share. Often people belonging to same family share food and other resources and live, work and perform rituals together. Families are usually parts of larger networks of people defined as relatives, or to use a more technical term, kinfolk, यानी कि बांधवत्व। While families, uh, familial ties are often regarded as natural and based on blood, they are defined in many different ways. For instance, some societies regard cousins as being blood relations, whereas others do not. देखो जैसे मैरिज वगैरह, बहुत बार ये होता है ना कि मैरिज में कुछ सोसाइटी में देखोगे कि मैरिज जो होता है वो कजिन्स में होता है, कजिन्स में भी कर सकते हैं, कुछ में है कि कजिन्स में नहीं करते हैं। जैसे आप इनफैक्ट देखोगे कृष्ण का ही देखो तो कृष्ण की बहन का शादी अर्जुन से हुए है और अर्जुन जो है उनके कृष्ण के बुआ का बेटा है, तो यानी कि अर्जुन जो है अपने मामा की बेटी से शादी करता है। तो ये ट्रेडिशन जो है अभी भी बहुत जगह चल रहा है। For early societies, historians can retrieve information about elite families fairly easily. It is, however, far more difficult to reconstruct the familial relationship of ordinary people. Historians also investigate and analyze attitude, attitude towards family and kinship. These are important because they provide an insight into people's thinking. It is likely that some of these ideas would have shaped their actions, just as actions may have led to the changes in attitude. देखो कहता ना कि जैसे हम लास्ट चैप्टर में देखे जो किंग्स, फार्मर्स एंड टाउन्स, तो किंग्स के बारे में तो बहुत सारी चीजें उपलब्ध है और इलीट क्लास, यहाँ ये बताता है इलीट क्लास के बारे में भी चीजें उपलब्ध है। प्रॉब्लम होता है जो कॉमन मैन, जो सोसाइटी के फ्रंट एंड पे नहीं है, उनके बारे में चीजों को जानकारी प्राप्त करना ये मुश्किल होता है। अब है आइडियल ऑफ पैट्रिलिनी। पैट्रिलिनी का मतलब वो चीजें है ना कि जो आपका पितृसत्तात्मक जो चलता है, पिता से चीजें जो है वो चलती है। देखो जैसे लास्ट चैप्टर में, लास्ट में भी हमने जो चैप्टर टू में देखा था कि नॉर्मली क्या होता था कि पुत्र ही सत्ता को प्राप्त करते थे। आप जैसे महाभारत में, महाभारत में भी क्या है, सन्स के बीच में ही फाइट है, जो कौरव और पांडव थे तो उनके बीच, बेटों के बीच ही फाइट है। देखो कि बेटियाँ फाइट में नहीं आ रही है, लेकिन देर आर सम एक्सेप्शन. जैसे आप देखोगे कि प्रभावती देवी जो चंद्रगुप्ता टू की बेटी थी, प्रभावती देवी, और वो प्रभावती जो है वो बक्टका किंग में वो शादी उसका हुआ था, लेकिन उसके पति के डेथ के बाद उसने एक तरह से वर्चुअली वो सत्ता को संभाला। But she was exception. The concern with patrilineal was not unique to ruling family. It is evident in mantras in ritual texts such as Rig Veda. It is possible that these attitudes were shared, uh, by wealthy men and those who claimed high status, including Brahmana. यानी कि सिर्फ, uh, जो किंग थे, किंगडम था, उसी में पैट्रिलिनी यानी कि पितृसत्तात्मक पिता से सत्ता जो है वो बेटे के पास नहीं जाएगा। ये जो बेल्दी जिनके पास हमारे पास उपलब्ध रिसोर्सेस हैं जिससे हम स्टडी कर पाए हैं, तो ये सब में ऑलमोस्ट होता है। देखो यहाँ पैट्रिलिनी और मैट्रिलिनी इसका दिया हुआ। पैट्रिलिनी मीन्स जो है tracing descent from father to son, grandson and so on. और मैट्रिलिनी का मतलब है कि माँ से, मदर से करना। जैसे आप देखोगे अभी भी कुछ सोसाइटी जैसे है, आपके केरल में कुछ जगह है, फिर आपके मेघालय वगैरह में तो मैट्रिलिनी चलता है कि यानी कि मदर के साइड से चलता है। अब ये जैसे देखो terms of family and kin, तो Sanskrit text use the term kul, कुल जो है टू डेजिग्नेट फैमिली एंड जाति। ये देखो ज्ञाति लिखा हुआ, लेकिन एक्चुअली आप हिंदी पढ़ोगे तो जाति होगा। जाति for the larger network and kin folk. The term वंश, वंशा is used for lineage. जैसे हम बोलते हैं ना कि किस वंश से बिलोंग करते हो, जिसके वंश और जाति का महाभारत वगैरह में होता है ना कि जिसके वंश और जाति का पता नहीं है उससे हम अपनी बहन की शादी नहीं कर सकते हैं, इस टाइप का चीजें। अब ये देखो कुरु पंचाल रीजन जो उस समय जो मेन महाभारत, देखो इसमें स्टोरी बहुत सारा जो है मैक्सिमम जो पूरा चैप्टर है वो कहीं ना कहीं महाभारत के आसपास ये बीतेगा, क्योंकि देखो ये जो हम पढ़ रहे हैं वो आपका 600 बीसी से लेकर के सिरका यानी अप्रोक्सीमेट 600 बीसी से लेकर के 600 सीई तक, और देखो कि महाभारत जो है 500 बीसी से स्टार्ट होकर के गुप्ता काल के आसपास तक फिनिश होता है। तो वो उस ड्यूरेशन में पूरी स्टोरी जो है महाभारत के काल के आसपास भी, तो महाभारत के ड्यूरेशन में कुरु और पंचाल ये जो मेन थे किंग थे। अब देखो ये यहाँ कुरु है, सूरसेन यानी ये जो आपका राजस्थान का एरिया है, मथुरा आपका है, ठीक है। इंद्रप्रस्थ ये दिल्ली आपका है, हस्तिनापुर जो आपका मेरठ है, ठीक है, ये गंगा है आपका यमुना, तो वत्स और ये ये इलाहाबाद के आसपास का एरिया है आपका, बनारस के आसपास का, ये आपका अयोध्या और अयोध्या के आसपास वाला ही श्रावस्ती है। फिर इधर देखो ये वाला पार्ट जो है कुछ नेपाल का पार्ट आता है और इधर ये आपका ये बिहार का पार्ट आता है। तो इसी आसपास जो है हमारी स्टोरी रिवॉल्व करती है। अब ये देखो चीजें जो है ना कि ये जो आपका है कि ऋग्वेदा का एक टेस्ट है कि जो ऋग्वेदा में एक टेस्ट कहा जाता है कि जो गॉड है एक तरह से कि वीमेन को कि हम यहाँ से रिलीज कर रहे हैं लेकिन वो जाएं और अपने पति की सेवा करें और उनके लिए पुत्र पैदा करें जो उनके वंश को ये बढ़ाए, ठीक है। तो इंद्र जो है एक फेमस किंग हुआ कर, गॉड में गॉड के किंग कहे जाते हैं, यानी देवेंद्र। टाइप्स ऑफ मैरिज, तो देखो एक इंडोगेमी होता, इंडोगेमी का मतलब होता ना कि जो अपने किन ग्रुप में ही शादी करना, यानी कि अपने ही कास्ट और ग्रुप में शादी करना। अब एक्सोगेमी का मतलब है कि आउटसाइड the unit, मान के चलो कोई एक लोकेलिटी है, जैसे अभी भी देखोगे ना कि कुछ एरिया में है कि इन गांवों में ही हमारी शादी होगी। जैसे मान के चलो किसी की लड़की की शादी करना है तो ठीक है, सपोज ये डिवाइड किए कि इस चौरासी गांव में या जो भी है डिफरेंट डिफरेंट एरिया में यूनिट बांटा रहता है, तो कुछ में होगा कि इसी एरिया में हमारी शादी होगी, कुछ का होता है कि नहीं इस एरिया में नहीं होगी, इस दिशा में होगी। मान के चलो कुछ डिसाइड करेंगे कि हमारी शादी जो होती है पूरब दिशा में होगी, हमारी शादी जो होगी वो पश्चिम की दिशा में होगी, उस टाइप का जो। तो इंडोगेमी एक तो होगा कि यूनिट में ही शादी होगी कि उस एरिया में डिवाइड किया गया इतने में होना है, एक हुआ कि नहीं इसमें नहीं होगा आउटसाइड में होगा। और नेक्स्ट है पोलिगनी, इसका मतलब है ना कि practice of a man having several wives. जैसे बहुत सारे किंग को देखते थे कि एक किंग है या एक पर्सन है वो कई वाइफ रख सकता था, तो यानी बहु पत्नी विवाह। और ये है पोलिएंड्री। पोलिएंड्री का मतलब है कि वुमेन के पास कई आपके पति होंगे। जैसे आप बेस्ट एग्जांपल देखोगे आप महाभारत में द्रौपदी, द्रौपदी के फाइव वाइफ से, अदरवाइज जैसे आप रामायण में देखते हो दशरथ की तीन रानियां थी। नहीं, वाई किनफोल क्वेरल्ड, अब ये चीजें है कि क्यों ये लोग लड़ते थे। तो देखो महाभारत का ये स्टोरी दिया हुआ है कि धृतराष्ट्र और पांडु दो भाई होते हैं। अब देखो उससे पहले भी जाओ तो देवव्रत गंगापुत्र भीष्म रहते हैं, तो देखा जाए तो वो उनका किंगडम होना चाहिए था, लेकिन वो उस स्टोरी में नहीं, जो यहाँ दिया हुआ हम उसको देखते हैं उसके आगे। तो धृतराष्ट्र और पांडु, तो एक्चुअली धृतराष्ट्र बड़े होते हैं, पांडु छोटे होते हैं, लेकिन पांडु जो धृतराष्ट्र जो है जन्म से अंधे होते हैं, तो विदुर नीति के अनुसार कि धृतराष्ट्र किंग नहीं बन सकते हैं तो पांडु बनते हैं। लेकिन पांडु का असमय डेथ हो जाने के कारण अब जो हुआ कि फिर लड़ाई होती है, लेकिन पांडु जंगल जाने से पहले क्या करते हैं, धृतराष्ट्र के मुकुट पे सर, ये सर पे मुकुट रख देते हैं कि ठीक है हमारा बेटा हम जब जंगल से आएँगे तो किंग बनेंगे, लेकिन उसके पहले ही उनका डेथ हो जाता है। अब पांडु के भी पाँच बेटे होते हैं और धृतराष्ट्र के सौ बेटे होते हैं। तो उसमें युधिष्ठिर सबसे बड़ा होता है, जो पांडु का छोटा वाला भाई का बेटा होता है। तो उसमें एक तरह से होता है कि दुर्योधन बोलता है अपने पिता से कि ऐसा है, आप अंधे थे, इस वजह से आपको राज्य नहीं मिला, अब मुझे भी यदि नहीं मिलेगा तो हमारा पूरा परिवार वंचित हो जाएगा और उन लोगों को मिल जाएगा। इसी के कारण जो है वो उससे लड़ाई होती है। तो ये अपना परिवार में ही लड़ाई होती है। अब रूल्स ऑफ मैरिज कहते हैं, तो while sons were important for continuity of the patrilineage, यानी जो पितृ सत्तात्मक, जो पिता से जो पैट्रिलीनिएज और मैट्रिलीनिएज हमने देखा तो पिता से चलता है। अब daughters were viewed rather differently within the framework, यानी कि बेटी को माना गया ना पराया धन कि आज न कल उसकी शादी कर दी जाएगी और वो दूसरी फैमिली में चली जाएगी। तो at the same time marrying them into family outside the kin was considered desirable. This system called exogamy, यानी कि आउटसाइड मैरिज करना। और मैरिज में इस ढंग से किया जाता था ना कि एक अच्छा परिवार मिले। देखो सबके लिए जो राजा होते थे, तो जो राजा होते थे वो सोचते थे कि हमारी बेटी का जो विवाह हो वो पावरफुल किंगडम में हो। इसी वजह से देखोगे स्वयंवर जैसी प्रथा रखी जाती थी कि जो इंडिया के जो बेस्ट पर्सन है, जो बेस्ट फाइटर है, जो बेस्ट किंग है, वो आएँगे उसकी बेटी से शादी करने। तो यदि मोस्ट पावरफुल यदि शादी करेंगे तो इनका भी रिस्पेक्ट बढ़ेगा। नेक्स्ट है कि while Brahmana, the Brahmana authors of this text claim that their point of view had universal validity and that what they prescribed had to be obeyed by everybody. It is likely that real social relations were more complicated. Besides, given the regional diversity within the subcontinent and the difficulties of communication, the influence of Brahmana was by no means all pervasive. देखो ब्राह्मणों ने रचना करी सारे वेदों और रिचुअल्स की। अब उन्होंने क्या किया कि वो सोचे कि ऐसा है कि जो हम बना रहे हैं वो सारे के सारे लोग फॉलो करें, लेकिन वो सारे के सारे लोग जो एक्चुअल में वेदों में तो ये लिखा हुआ है या सोशल प्रैक्टिस में इन लोगों ने, ब्राह्मणों ने तो चाहा कि ये प्रैक्टिस होनी चाहिए, लेकिन एक्चुअल में जो ग्राउंड रियलिटी पे था वो सारे के सारे प्रैक्टिस नहीं किए गए, उसमें कुछ डिफरेंसेस था। करा कि what is interesting is that the Dharma Sutra and Dharma Shastra recognized as many as eight forms of marriage. Of these, the first four were considered as good, while the remaining were condemned. It is possible that these were practiced by those who did not accept Brahminical norms. तो देखो जो ब्राह्मणिकल नॉर्म्स आठ टाइप का मैरिज था वो आपका था ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, अर्श विवाह, प्रजापत्य विवाह, गंधर्व विवाह, असुर विवाह, राक्षस विवाह, पैशाच विवाह। तो गंधर्व, गंधर्व का मतलब लव मैरिज होता है, ठीक है। असुर, राक्षस, पैशाच, तो इसको सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करता था। और जो ब्रह्म, दैव, अर्श और प्रजापत्य, ये जो चार थे उसे एक्सेप्टेड ये किया जाता था। अब है गोत्रा ऑफ वुमेन। अभी भी देखोगे कि जैसे बहुत सारे सोसाइटी में लोग हैं जो जाति और गोत्र को प्रॉपर केयर करते हैं। One Brahmanical practice evident from circa 1000 BCE onwards was to classify people, especially Brahmanas, in terms of Gotra. Each Gotra was named after a Vedic seer, यानी कि एक जो जैसे गौतम ऋषि के नाम से हुआ, जैसे गौतम ऋषि और बहुत सारे लोगों के नाम से ये हुआ, ठीक है। एंड वशिष्ठ, गौतम, वशिष्ठ, आपका विश्वामित्र, ये सब जो है फेमस ऋषि थे, तो इन सब के नाम पे ये हुआ। These, uh, those who belong to the same Gotra were regarded as his descendant. Two rules about the Gotra were particularly important. Women were expected to give up their father's Gotra and adopt that of their husband on marriage, and members of the same Gotra could not marry. तो जैसे क्या था कि वीमेन तो ऑब्वियसली है, जो लड़की है वो दूसरे परिवार की समझी जाएगी, तो जब अपने उसकी शादी होगी तो अपने फैमिली यानी फादर का जो गोत्र है उसको छोड़ देगी और उसमें चली जाएगी, और क्या होगा, यानी पति के गोत्र को एक्सेप्ट कर लेगी और सेम गोत्र में शादी नहीं होगी। जैसे मान के चलो कि कश्यप गोत्र के कोई है, ठीक है, तो वो आप अपने मैरिज में अपने गोत्र में शादी नहीं, कश्यप गोत्र में शादी नहीं करेंगे। कोई गौतम, गौतमी गोत्र के हैं तो गौतम गोत्र में वो शादी नहीं करेंगे। One way to find out whether this was commonly followed is to consider the names of men and women, which were sometimes derived from Gotra names. These names are available for powerful ruling lineage, sorry, such as Satavahana, who ruled over parts of Western India and the Deccan, that is circa 2nd century BC to 2nd century CE. Several of their inscriptions have been recovered, which allow historians to trace family ties, including marriage. तो देखो यहाँ जो किंग है उनके तो आपके ये पता है, उनके इंस्क्रिप्शन से हमें पता चलता है, लेकिन कॉमन मैन का तो पता नहीं चलता है। तो ये इसमें देखो एट फॉर्म्स ऑफ मैरिज, तो इसमें सारे चीजें के बारे में नहीं, कुछ का डिस्क्रिप्शन। तो मैंने बताया ना कि एट जो है ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, अर्श विवाह, प्रजापति विवाह, गंधर्व विवाह, असुर विवाह, राक्षस विवाह, पैशाच विवाह। तो जो फर्स्ट फोर है ब्राह्मण, ब्राह्मण, ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, अर्श विवाह और प्रजापति विवाह, तो ये जो था सोसाइटी में एक्सेप्टेबल थे और मोस्ट रिस्पेक्टेबल थे। और जो चार लास्ट के थे। तो गंधर्व है वो आपका लव मैरिज, जैसे <clears throat> मेडाइवल इंडिया में आप देखते होंगे जो पृथ्वीराज चौहान और संयुक्ता का शादी है तो वो गंधर्व विवाह के अंदर ही आता है। तो गंधर्व, असुर और राक्षस, पैशाच ये एक्सेप्टेबल नहीं थे। अब ये नेम्स ऑफ सातवाहना किंग का देखो, ये देखो क्वेश्चन आपका 2018 के प्री में पूछा गया है कि जो देखो यहाँ पूता लगाया हुआ है, वहां तो जो पूता आपका है ये प्राकृत भाषा का ये है, ठीक है ना। जैसे देखो there are names and, uh, names of several generations of Satavahana rulers recovered from inscriptions. Note that the uniform title Raja. Also note the following word which ends the term Puta, a Prakrit word meaning son. अब उसमें देखो जो असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन में दिया हुआ था वो पूता के जगह पुत्रा लिखा हुआ था, और उसमें जो क्या था कि वो प्राकृत तो नहीं, पुत्रा संस्कृत वर्ड है, पूता जो है, पूत जो है वो आपका, अ, अ, उसका मतलब है सन, दोनों का पुत्र और पूत दोनों का मतलब सन होता है, लेकिन पूता जो है वो आपका प्राकृत वर्ड है और पुत्रा जो है वो संस्कृत वर्ड है, ठीक है। तो जैसे द टर्म गौतमी पुत्र, तो गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी जो थे वो सबसे प्रतापी वो उसमें हुए। अब ये देखो वशिष्ठा जैसे, तो राजा गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी, तो ये सबसे फेमस प्रतापी हुए। फिर देखो तो राजा सब में कॉमन है और पूता सब में कॉमन है। अब ये राजा वशिष्ठी पुत्र सामी श्री शा-, अ, पुलामावी, तो ये वशिष्ठी, तो यानी इसकी ये जो है श्री सातकर्णी है, तो उसकी माता का नाम गौतमी है, यानी कि गौतमी, अ, गौतम ऋषि के, अ, कुल से आई है। अब ये है देखो ये वशिष्ठी पुता है स्वामी श्री पुलामयी, फिर है गौतमी पुता स्वामी श्री याना सातकर्णी। अब देखो ये गौतम, ये, ये देखो, ये देखो गौतम से आए हैं, ये देखो ये वशिष्ठी से आए हैं, फिर ये हरिति आया है, फिर देखो ये गौतमी से आए हैं। तो ये जो है माता के नाम से, यानी उस गोत्र से वो आए। जैसे देखो यहाँ आप पहले देखे कि जो, अ, लेडी हो, जो औरत है, जो लड़की है, वो शादी करके जब आएगी तो अपने पति के गोत्र को एक्सेप्ट कर लेगी और पिता के गोत्र को। लेकिन यहाँ देखोगे सातवाहना में उस चीज को मेंटेन रखा गया। अब ये है मेट्रोनिमिक्स इन द उपनिषद। तो ये बृहदारण्यका उपनिषद ये कहता है ना कि बहुत सारे टीचर्स वगैरह, ये देखो इन लोगों ने, ये बादशाहों किंगों ने, ये किंग्स ने, राजा ने, अ, अपने माँ का नाम रखा, तो उसे ही और बहुत सारे ट्रेडिशन बृहदारण्यका उपनिषद में देखा गया है। नेक्स्ट है, अब some of the Satavahana rulers were, uh, polygamous, that is had more than one wife. यानी कि नॉर्मली देखो किंग के पास मोर देन वन वाइफ होना ये कॉमन था, पोलिएंड्री बहुत कम मिलता है, यानी कि वन वाइफ के मल्टीपल हस्बैंड ये कम मिलते हैं। An examination of the names of women who married Satavahana rulers indicate that many of them had names derived from Gotras such as Gautama and Vasishtha.
Vashishtha their father's गोत्र। देखो हमने पहले देखा ना कि जो महिलाएं थी वो अपने पति के पास जब आने पे पिता का गोत्र छोड़ देती थी, लेकिन यहाँ बहुत सारे जो है अपने पिता के गोत्र को ये जारी रखी, ठीक है, तो ऐसा भी होता था। अब है कि बेयर मदर इंपॉर्टेंट, तो we have seen that Satavahana rulers were identified through matronymics, यानी कि name derived from their mother. Although this may suggest that mothers were important, we need to be cautious before we arrive at any conclusion. In the case of the Satavahana, we know that succession of the throne was generally patrilineal. देखो ये चीजें नहीं है कि आप, अ, जो सोसाइटी नेम जो एक्सेप्ट भले ये कर रहे हैं मदर से, लेकिन जो किंगडम आ रहा है, जो सत्ता जो होगा वो फादर से ही होगा। अब ये मदर्स एडवाइस है, यानी कि जो गंधारी है, जो कौरवों की माँ है, धृतराष्ट्र की बीवी है, वो अपने बेटे को समझाती है कि बेटा ऐसा है कि शांति से अपने भाइयों के साथ रहो और प्रॉपर तरीका से डिवाइड करके चीजों को रहो, एक्सेप्ट करो। लेकिन दुर्योधन उसकी सलाह को नहीं मानता है और वो बर्बाद हो जाता है। अब करा कि social differences within and beyond the framework of caste, तो ये जो आपका है कि, अ, सोसाइटी के बारे में दिया हुआ है। You are probably familiar with the term caste, which refers to a set of hierarchically ordered social categories. The ideal order was laid down in the Dharma Sutra and Dharma Shastra. Brahmanas claimed that this order in which they were ranked first was divinely ordained, while placing groups classified as Sudra and untouchable at the very bottom of the social order. Positions within the order were supposedly determined by birth. तो देखो ब्राह्मण ने क्या किया कि ये बोला कि जो ब्रह्मा से सारे पैदा हुए, तो जो ब्राह्मण हुए वो मुख से पैदा हुए, क्षत्रिय जो हुए वो शोल्डर से पैदा हुए, और जो वैश्य थे वो जंघा से पैदा हुए, और जो शूद्र हैं वो पैर से पैदा हुए। तो ये माना गया कि जो ब्राह्मण मुख से पैदा हुआ वो सबसे ऊपर है, लेकिन जो शूद्र जो है वो सबसे नीचे है जो पैर से पैदा हुए। और ब्राह्मणों ने ये बोला कि हम सबसे ऊपर हैं और उस चीज को ये गॉड के द्वारा क्रिएट किया हुआ है, तो आप कैसे इस चीज को, अ, हटा सकते हैं, ठीक है। तो अब ये चीजें हैं। अब ऑक्यूपेशन भी इन्होंने बांट दिया कि जो चार कैटेगरी हैं, तो जो ब्राह्मण है वो शिक्षा प्राप्त करेंगे, शिक्षा देंगे और वो, अ, जो रिचुअल्स कराएंगे, यज्ञ वगैरह करवाएंगे, और जो क्षत्रिय हैं वो रूल करेंगे, जो वैश्य हैं वो कृषि और व्यवसाय करेंगे, और शूद्र जो है ये इन तीनों की सेवा करेंगे। अब है वही है डिवाइन ऑर्डर कि ब्रह्मा, ये देखो ये सारी जो चीजें हैं ना कि ब्रह्मा कहाँ कहाँ से कौन पैदा हुए हैं। अब है कि, अ, प्रॉपर सोशल रोल, तो जो आपका ये, अ, द्रोणाचार्य और ये चीजें हैं, एकलव्य की स्टोरी इसमें दिया हुआ है कि देखो जो, अ, द्रोणाचार्य थे वो चूंकि वो भी ब्राह्मण थे, तो वो नहीं चाहेंगे कि जो लोअर लेवल का है वो ऊपर, अ, उठ जाए। तो एकलव्य है वो आपका एक निषाद होता है, यानी कि जंगल में रहने वाला आदिवासी होता है, तो वो आता है द्रोणाचार्य के पास, अ, की शिक्षा हमें मिलना चाहिए। लेकिन द्रोणाचार्य बोलते हैं कि मैं जो है, अ, राजपुत्रों को और क्षत्रियों को ही शिक्षा देता हूं।
तो तुम्हें मैं नहीं दे सकता हूँ। तो एकलव्य जो है अपने गुरु की, द्रोणाचार्य की प्रतिमा बना करके और उनसे ही प्रतिमा को देख करके ही अभ्यास करने लगता और वो बहुत बड़ा धनुर्धर बन जाता, आर्चर बन जाता। एक दिन जब पांडव शिकार करने जाते हैं तो देखते हैं कि उनका कुत्ता शिकार के लिए भौंक रहा होता है, तो एकलव्य जो है इस ढंग से सात बाण मारता है कि कुत्ते का मुंह बंद हो जाता है, लेकिन कुत्ता मरता नहीं है, घायल नहीं होता है। तो ये देख करके पांडव को आश्चर्य होता है कि ये कला तो हमने भी नहीं सीखा है। तो पता करते हैं कि कौन ये है, तो एकलव्य पता होता है। तो आचार्य द्रोण कह चुके हैं कि अर्जुन को कि मैं तुम्हें इस युग का सर्वश्रेष्ठ धनुर्धारी बनाऊंगा। तो अर्जुन के मान को रखने के लिए द्रोणाचार्य जब जाते हैं उसके पास तो देखते हैं कि हमारी मूर्ति बनी हुई है। तो वो बंदा पहचान जाता है द्रोणाचार्य को और बोल, बोलता है गुरु दक्षिणा के लिए। तो गुरु दक्षिणा में द्रोणाचार्य उससे अंगूठा मांग लेते हैं। तो जब अंगूठा मांग लेते हैं तो अंगूठा का बहुत इंपॉर्टेंट होता था आपका धनुष बाण चलाने में। तो अब जो है वो उतना अच्छा आर्चर नहीं रह गया, तो अर्जुन को उन्होंने श्रेष्ठ करने के लिए, तो कहीं ना कहीं जो है ये चीजें ब्राह्मण जो है अपना सुप्रीमेसी रखते थे। अब है नन क्षत्रिया किंग। तो देखो शास्त्र के अनुसार जो था कि जो किंग होंगे वो क्षत्रिय होंगे, लेकिन जो कुछ किंग हैं वो आपके क्षत्रिय नहीं आपके ब्राह्मण हुए। जैसे आप ये देखोगे, according to the shastra only Kshatriya could be the king. However several important ruling lineage probably had different origins. The social background of the Maurya, who ruled over the large empire, had been hotly debated, while later Buddhist texts suggest they were Kshatriya, Brahmanical texts described them as low origins. तो देखो ये चीजें अब हर का जो क्या है ना कि अपने अपने अनुसार इंटरप्रिटेशन किया गया। तो जो आपके बुद्धिज्म बोलते हैं, जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है वो बोलते हैं कि वो क्षत्रिय हैं, लेकिन ब्राह्मण टेक्स्ट जो बोलते हैं वो बोलते हैं कि वो शूद्र थे। The Shunga and Kanva, the immediate successor of the Maurya, were Brahmana. In fact, political power was effectively open to anyone who could muster support and resources and rarely depend on birth of Kshatriya. यानी कि देखो जो जनरली जो ब्राह्मणों ने एक तरह से सोसाइटी को इस ढंग से किया कि भैया हम गुरु रहेंगे, सबसे ऊपर हम रहेंगे, उसके बाद क्षत्रिय है तुम रूल करो, वैश्य जो है वो व्यापार और कृषि करेंगे और शूद्र जो है हम तीनों की सेवा करेंगे। लेकिन कुछ जो पावरफुल हुए जैसे मौर्य के बारे में, चंद्रगुप्त मौर्य, तो ये माना जाता है कि वो कुछ लोग शूद्र मानते हैं, जैसे ये चीजें हैं ब्राह्मण जो टेक्स्ट हैं वो मानते हैं, और जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं वो क्षत्रिय मानते हैं। उसके बाद कन्नवा वगैरह ये सब के बारे में भी दिया कि वो भी ब्राह्मण थे। इनफैक्ट देखो और चीजें भी बहुत सारी आएंगी। Other ruler such as the Saka who came from Central Asia were regarded as Mlechchha. Mlechchha का मतलब होता है ना कि बारबेरियंस और और आउटसाइड ऑफ द ब्राह्मण जो ट्रेडिशंस जो था उसके अनुसार। However, one of the earliest inscriptions in Sanskrit described how Rudradaman, the best known Saka ruler, rebuilt Sudarshan Lake. ये सुदर्शन लेक के बारे में हम देख चुके थे पहले ही। It suggests that powerful Mleccha were familiar with Sanskritic tradition. यानी ये मलेच्छ होते हुए भी, ठीक है ना, रुद्रदामन का, लेकिन उसने सांस्कृतिक ट्रेडिशंस को फॉलो किया। It is also interesting that best known ruler of Satavahana dynasty, मैंने बताया था ना कि जो गौतम पुत्र श्री शातकर्णी था वो सबसे प्रतापी था, और वो बोलता है कि हम यूनिक ब्राह्मण हैं, यानी एक ब्राह्मण and destroyer of the pride of Kshatriya. तो he also claimed that to have ensured that there was no intermarriage amongst members of four Varna. At the same time, he entered into marriage alliance with the king, uh, king of Rudradaman. तो देखो इनफैक्ट जैसे उसने बोला कि ठीक है जो डिफरेंट वर्ण है, जैसे ब्राह्मण है तो ब्राह्मण में ही शादी करेंगे, क्षत्रिय है तो क्षत्रिय में शादी करेंगे, लेकिन इसने खुद बोलने के बाद इसने दूसरे से शादी कर ली। नेक्स्ट है जो अब यही चीज है कि ब्राह्मण जो है कि उन्होंने ये चाहा कि जो फोर फोल्ड जो सोसाइटी है वो बरकरार रहे और हम सबसे ऊपर रहे। अब है जाति एंड सोशल मोबिलिटी। अब देखो ये चीजें जो है कि the complexity are reflected in another term used in the text to refer to social category jati. In Brahmanical theory, jati like Varna was based on birth. However, while the number of Varnas, uh, are fixed at 4, तो देखो वर्ण जो है, वर्ण व्यवस्था वो 4 फिक्स्ड है, लेकिन जाति थाउजेंड्स ऑफ है। आज भी इंडिया में देखो थाउजेंड्स हैं, क्योंकि डिवीजन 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 होता गया, तो ये आपका होता गया। तो जाति जनरली देखो क्या हुआ ना कि जो जिस प्रोफेशन को अपनाए वो उससे आपका जाति बनता गया, फिर ग्रेजुअली आपका डिवाइड होता गया। ये एग्जाम्पल दिया हुआ है मंदसौर मध्य प्रदेश में कि किस ढंग से लोग गुजरात यानी लता एक जगह गुजरात था, वहां से कुछ लोग आए और मंदसौर में ये सेटल हो गए, तो इसके बारे में दिया हुआ। अब है the case of the merchants, तो मर्चेंट्स के बारे में ये दिया हुआ है कि जो भी है कुछ लोग आपका ये में चारुदत्त का एक फेमस स्टोरी दिया हुआ है, ठीक है, तो उसमें मृच्छकटिका एक स्टोरी आपका है, शूद्रक ने उन्होंने लिखा है, तो उसमें है कि एक तरह से इंटर मैरिज वगैरह का दिया हुआ है। नेक्स्ट है what the silk waves did. Here is expert excerpt from the inscription which is in Sanskrit. Some are intensely attached to music, so pleasing to the ear, others being proud the authorship of a hundred excellent biography. यानी डिफरेंट पर्सन्स के बारे में कि कोई बहुत अच्छा म्यूजिशियन है तो कोई बहुत अच्छा बुक्स लिखा है, तो सब अपने अपने चीजों के लिए प्राइड है। अब ये है बियॉन्ड द फोर वर्णा, इंटीग्रेशन। तो देखो ये चीज जो मलेच्छा के बारे में दिया हुआ है कि एक जो चार वर्णा के आउटसाइड भी एक पांचवा, जैसे कुछ लोग जो जंगल में रह रहे थे जो मलेच्छ वगैरह इन्हें। अब ये एक है जो आपका द्रौपदी स्वयंवर के बारे में, जो आदि पर्व महाभारत का फर्स्ट चैप्टर में ये दिया हुआ है। तो टाइगर लाइक हस्बैंड, तो ये जो आपका सॉरी ये घटोत्कच के बारे में दिया हुआ है, घटोत्कच के बारे में देखो आ, कि मम्मी तो भीमसेन और ये लोग जो पांचों पांचों पांडव और द्रौप जो सॉरी कुंती, ये जो जंगल में वारणावत के जो लाख के मकान में जब आग लगा दिया जाता है तो ये लोग जब बाहर जाते हैं वहां से निकल के, तो रास्ते में एक सोए रहते हैं, तो भीमसेन जो है वो पहरा देता रहता है और चारों भाई और माँ सोई रहती है। तो उसमें से एक लेडी राक्षसी रहती है हिडिंबा, तो वो आती है, उसका भाई भेजता है कि ऐसा है तुम मनुष्यों का मांस लेकर क्या, मनुष्यों को लेकर क्या, उनका मांस खाएंगे। तो लेकिन जब हिडिंबा देखती है भीमसेन को तो बहुत स्ट्रांग है, टाइगर लाइक स्ट्रांग जो है ना कि हस्बैंड, तो वो बहुत स्ट्रांग, तो उस पे वो मोहित हो जाती है। जब हिडिंबा नहीं लौटती है तो उसका भाई हिडिंब जो है वो देखता है कि अभी तक बहन आई नहीं, तो देखता है कि बहन तो हमारी इससे प्यार कर रही है, इसको ला नहीं रही है। तो भीमसेन और हिडिंब में फाइट होता है, तो हिडिंबा भी भीमसेन को हेल्प करती है और हिडिंब को मार देते हैं। तो फिर भीमसेन और हिडिंबा की शादी हो जाती है, उसी से एक पुत्र पैदा होता है घटोत्कच, उसके बारे में है। अब beyond the four varna subordination and conflict, तो देखो while Brahmana considered some people as being outside the system, they also developed a sharper social divide by classifying certain social categories as untouchable. देखो चार वर्ण को तो डिवाइड किया गया, लेकिन ब्राह्मणों ने क्या किया कि कुछ वर्ण को अनटचेबल बना दिया कि आप इसमें से यदि इनको टच करोगे, इनको इनका स्पर्श जो होगा वो अपवित्र कर देगा। This rested on the notion that certain activity, especially those connected with performance of ritual, were uh, sacred and by extension pure. Those who considered themselves pure avoided taking food from those they designated as untouchables. In sharp contrast to the purity aspect, some activities were regarded as particularly polluting. These included handling corpses and dead animals. Those who performed such tasks, designated as chandals, were placed at the very bottom of the hierarchy. Their touch and in some cases even seeing them was regarded as polluting by those who claimed to be the top of the social order. In fact जैसे एक मूवी आपने देखा होगा चांडाल, मिथुन चक्रवर्ती जो रहता है वो एक पुलिस इंस्पेक्टर रहता है, लेकिन वो चांडाल बन जाता है। तो वो उसमें देखोगे कि वो शमशान में ही रहता है। या फिर जैसे जो सॉरी टू से बस हम हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, जैसे एक कास्ट जैसे चमार कास्ट, तो उसको लोग ट्रीट इस ढंग से करते थे। हाँ, आज हमारी सोसाइटी हो गई कि सबको हम इक्वल ट्रीट करते हैं, लेकिन जैसे उन लोगों का था ये करके कि मरे हुए जानवर को सपोज चमड़ा ये निकालना, तो एक गांव के बाहर या कुछ एरिया में वो वहां रहेंगे और लोग वहां एक तरह से नहीं, जब वो।
कुछ किसी का एनिमल का डेड हो जाएगा, डेथ हो जाएगा, तो वो आएंगे उसे उठा करके ले जाएंगे। तो कुछ जो थे, और या फिर जैसे जिसे जो मुर्दों को जलाने का काम करते हैं तो उन लोगों को अनटचेबल माना जाता था। अब ये मनुस्मृति है, तो मनुस्मृति ने एक तरह से इसने ही जो माना जाता है कि one of the most authentic जो बुक है हिंदुइज्म का, उसी के आधार पे बहुत सारी चीजें चल रही है। The Manusmriti laid down the duties of the Chandals. They had to live outside the village, use discarded utensils and wear cloths of the dead and ornaments of iron. यानी कि कहा जाता है ना कि जो चांडाल्स हैं तो वो गांव के बाहर रहेंगे और वो जो, जो सिंपल पर्सन जो है और लोग, वो जो बर्तन वगैरह यूज करना बंद कर दिए, वो फेंक दिए, उसको यूज करेंगे। और जो मुर्दे हैं उनके कपड़े, जैसे देखो जब हम आदमी को जलाने ले जाते हैं तो उन्हें कपड़े वगैरह पहना करके प्रॉपर तरीका, तो बोलो उनके वो कपड़े उतार करके वो पहनेंगे, और जो अदरवाइज जो ऑर्नामेंट्स, जो आभूषण, वो लोहे के पहनेंगे। नॉर्मल लोग क्या है, सोने और चांदी के पहनते हैं, तो उनको बोला गया कि आप आयरन के ये लोग पहनेंगे। They could not walk about the village and city at night. They had to dispose of the bodies of those who had no relatives and serve as executioners. Much later, the Chinese Buddhist monk Fahian, uh, wrote that untouchables had to sound a clapper in the street so that people could avoid seeing them. Another Chinese pilgrim, Hiuen Tsang, ठीक है, जुआन जांग ये, लेकिन ह्यूएन सांग इसको पढ़ते हैं, observed that executioners and scavengers were forced to live outside uh, the city. यानी कि ये बोला गया कि ये लोग जो हैं आउटसाइड शहर में रहेंगे, रात में गांव में नहीं आएंगे, और जब दिन में भी आएंगे तो कुछ आ, लकड़ी या पत्थर रहेगा उसको बजाते हुए आएंगे, ताकि लोग समझ जाएं कि चांडाल आ रहे हैं और लोग अपने अपने घरों में आ, बंद हो जाए, ताकि उसका स्पर्श ना हो पाए। और जो डेड हो गया, जिसका कोई देख रेख करने वाला नहीं है, या फिर जिसे किसी को फांसी लगाना और ये सारी चीजें, तो ये जो एक नीच काम जो वो सोसाइटी मानती थी। तो ये ब्राह्मणिकल टेक्स्ट के बारे में कहा। अब by examining non Brahmanical text which depicts the life of, uh, Chandalas, historians have tried to find out whether Chandalas accepted the life of degradation prescribed in the Shastras. Sometimes these depictions correspond with those in the Brahmanical text, but occasionally there are hints of different social reality. यानी कि ये नॉन ब्राह्मणिकल टेक्स्ट को भी इन्होंने रियलाइज किया कि क्या ये जो डिवीजन ब्राह्मणों ने किया था, ये जो चांडाल थे, जो लोअर लेवल के जो लोग थे जिन्हें आउटसाइड, अ, सिटी में या गांव में रहने के लिए बोला गया था, तो क्या ये फॉलो करते थे? बोला कि कुछ मैक्सिमम जगह फॉलो करते थे और बहुत जगह ये नहीं। अब ये है जैसे ये बोधिसत्व एज ए चांडाला, तो एक स्टोरी ये है कि बोधिसत्व का मतलब होता है ना बोधिसत्व, कि जो बोधिसत्व वो लोग हैं जो human being, simple human being जो बुद्धिज्म को एक्सेप्ट कर रहे हैं और वो बुद्धाहुड को प्राप्त कर गए।
तो उसमें से कहा जाता है कि एक बोधिसत्व जो थे वो आपके चांडाल के घर में पैदा हुए मतंग नेम से। अब उनको एक ब्राह्मण कन्या से बनारस में प्यार हो गया, तो ऑब्वियसली ब्राह्मण चांडाल से शादी नहीं करेगा। तो ये जो मतंग थे जो बोधिसत्व हुआ करते थे, लेकिन पूर्व जन्म में ये चांडाल थे, और तो इन्होंने क्या है कि उस ब्राह्मण के घर पे अपना जा करके और अपने शरीर को त्याग दिया। तो बहुत लोगों ने उन्हें पीटा ये वो करके, फिर फाइनली अपनी बेटी से शादी कर दी, उससे एक पुत्र पैदा हुआ। तो ये एक स्टोरी आपका है कि ऐसा नहीं है कि, अ, चीजें चेंजेस कुछ हुए हैं कि ऑब्वियसली बात है। तो यदि चांडाल से जो मतंग जो था वो चांडाल थे, लेकिन उससे ब्राह्मण अपनी बेटी की शादी करता है, तो इसका मतलब चीजें है, अ, ठीक है। अब ये द्रौपदी का स्टोरी जो है कि जो, अ, स्वयंवर में, अ, होता है तो पांचों भाई इन्हें जीत लेते हैं, तो अर्जुन जीतता है लेकिन पांचों की बीवी हो जाती है। तो जब, अ, आपका युद्ध होता, ये सॉरी जो द्यूत क्रीड़ा गृह होता में होता है कि जो आपका गैम्बलिंग, जो गेम्बल खेलते हैं पासे, तो उसमें से ये लोग द्रौपदी को भी हार जाते हैं। तो द्रौपदी को जब हार जाते हैं तो द्रौपदी वो पूछती है कि, अ, जो युधिष्ठिर था हमें खुद से हारने से पहले हारा या बाद में हारा, ये सारी चीजें यानी कि पति का अधिकार और ये सारी चीजों के बारे में है। नेक्स्ट है beyond birth, resources and status. तो करा कि चैप्टर 2 में हम देखते हैं कि realise that slaves, landless agriculture labourers, hunters, fisher folk, pastoralist, peasants, village headman, craftsmen, merchants and kings emerged as social actors in different parts of the subcontinent. Their social positions were often shaped by their access to economic resource. Here we will examine the social implication of access to resources in certain specific situations. तो अब ये है कि जो जेंडर्ड एक्सेस टू प्रॉपर्टी, तो देखो प्रॉपर्टी में मेल और फीमेल की बात है कि मेल और फीमेल का मतलब है कि मेल किस ढंग से प्रॉपर्टी प्राप्त करते थे यानी रिसोर्स, और फीमेल। तो मेल जो था वो पिता का जो, अ, ये था यानी इनहेरिटेंस के द्वारा मेल प्राप्त करेंगे, वंशानुगत जो प्रॉपर्टी है वो मेल प्राप्त करेंगे, और जो फीमेल है वो सिर्फ गिफ्ट के तौर पे, जिसे स्त्री धन कहते हैं, तो वीमेन जो है सिर्फ और सिर्फ गिफ्ट और स्त्री धन, ये जो पिता के द्वारा दिया गया या पति के द्वारा कुछ गिफ्ट दिया हुआ है उसके बारे में वो सिर्फ प्राप्त कर सकती थी। अब ये देखोगे बकटका, अ, क्वीन जो प्रभावती ऑब्वियसली है जो गुप्ता डायनेस्टी की थी, अ, चंद्रगुप्ता टू की बेटी, तो ऑब्वियसली उसने ये प्राप्त किया। अब है ह-, अ, यही चीजें हैं कि वीमेन और मेन कैसे, अ, धन प्राप्त करते थे, तो स्त्री जो है एक तरह से गिफ्ट में ही आपका अ, प-, अ, प्राप्त करती थी।
अब नेक्स्ट है varna and access to property. तो according to Brahmanical text another criterion apart from gender for regulating access to wealth was varna. As we saw earlier, the only occupation prescribed for Shudra was servitude, यानी कि जो, अ, सोसाइटी का सेवा करना। While a variety of occupations were laid for men of the first three varna. If these provisions were actually implemented, the wealthiest men would have been the Brahmana and the Kshatriya. That this corresponds to some extent with social realities is evident from descriptions of priests and kings in other textual traditions. Kings are almost invariably depicted as wealthy. Priests are also generally shown to be rich, though there are occasional depiction of poor Brahmana. देखो ये जो नॉर्मली है कि इन लोगों ने ये क्या किया कि जो, अ, क्षत्रिय हैं वो रूल करेंगे, तो जब रूल करेंगे तो सबसे अधिक प्रॉपर्टी इनके पास होगा, और जो आपका, अ, ब्राह्मण है तो ब्राह्मण को जो आपका अग्रहारा आपने देखा था एक टर्म अग्रहारा, यानी कि जो ब्राह्मण को भूमि वगैरह जो है वो डोनेट किया जाएगा फ्री, यानी उस पर टैक्स नहीं लगाया जाएगा। तो ब्राह्मण भी बहुत सारे प्रॉपर्टी एक्वायर कर लिए और उन्हें टैक्स तो देना नहीं पड़ता था, तो ये उनके पास ही सबसे अधिक प्रॉपर्टी ये रही। लेकिन कुछ ब्राह्मण जो थे वो पुअर भी थे, जैसे आप देखोगे, अ, महाभारत में देखते हो कि द्रोणाचार्य, द्रोणाचार्य के पास कुछ भी नहीं था, तो ये अपना इनका दोस्त था द्रुपद, द्रौपदी के पिताजी, तो ये सोचा कि चलो बहुत गरीब हैं तो जा करके उससे कुछ मांगते हैं, तो उसने कुछ दिया नहीं, अपमान किया, तो फिर इन्होंने पांडव को शिक्षा दिया और फिर वो राज्य प्राप्त कर लिया उसका आधा, ठीक है। तो नॉर्मली जो ब्राह्मण भी होते थे वो रिच होते थे, लेकिन कुछ पुअर ब्राह्मण आप द्रोणाचार्य के एग्जाम्पल से देख सकते हो। At another level, even the Brahminical view of society was codified in the Dharma Sutras and Dharma Shastra. Other traditions developed critics of the Varna order. Some of the best known of these were developed within early Buddhism. ठीक है, the Buddhist, uh, recognized that there were differences in society, but did not regard these as natural or inflexible. They also reject the idea of claim to a status on the basis of birth. तो देखो बुद्धिज्म जो है वो ब्राह्मणिकल विरोध के, अ, कारण ही उ-, उपजा, तो ऑब्वियसली बात है वो उस कास्ट व्यवस्था को प्रॉपर फॉलो नहीं करेगा कि हाँ ठीक है ज-, वर्ण सही है, लेकिन वो प्रॉपर जन्म के आधार पे नहीं, वो कर्म के आधार पे होना चाहिए कि एक शूद्र है वो भी उस चीज को प्राप्त कर सकता है। ये यहाँ यही चीजें, अ, दिया हुआ है कि बुद्ध के एक शिष्य हैं, अ, कच्छना एंड अवंती, अ, पुता जो एक किंग है, तो इन दोनों में डिबेट होता है कि एक तरह से सुप्रीम, सुप्रीम कौन है, तो जिसके पास अधिक धन है। तो यही पूछा जाता है कि यदि क्या शूद्र के पास भी धन होगा तो वो भी ऊपर होगा, तो बोला जाता है हाँ। तो ये इसमें यही डिबेट है कि, अ, there is no, uh, Avanti Putra considered that there was no difference amongst the varna on this count, यानी कि जिसके पास पैसे होंगे, जिसके पास धन होंगे वो ऊपर होगा, और यदि शूद्र के पास भी धन है तो वो भी आपका ये, अ, होगा। तो यानी मध्यम निकाय में ये स्टोरी है। अब, अ, है the alternative social scenario, sharing wealth. So far, we have been examining situations where people either claimed or were assigned a status on the basis of their wealth. However, there were other possibilities as well. Situations where men who were generous were respected, while those who were miserly or simply accumulated wealth for themselves were despised. One area where these values were cherished was ancient Tamilakam, where, as we saw earlier, there were several chiefdoms around 2000 years ago. Amongst other things, the chiefs were patrons of bards and poets who sang their praise. Poems included in the Tamil Sangam anthologies often illumi-, illuminate social and economic relationships, suggesting that while there were differences between rich and poor, those who controlled resources were also expected to share them. इसका मतलब ये चीजें ये बोला जाता ना कि जो डोनेट करा, ठीक है, किंग के पास प्रॉपर्टी होना चाहिए, वो उस पर उसका अधिकार होता है, लेकिन सोसाइटी में उसको रिस्पेक्ट की दृष्टि से देखा गया जो रिसोर्सेस को शेयर करते हैं, ना कि जो कंजूस है और सिर्फ पैसे को जमा करके। यहाँ भी वही चीजें हैं कि जो जेनरस है, जो दे रहा है, उसकी प्रशंसा की जा रही है। नेक्स्ट है explaining social differences, a social contract. The Buddhist also developed an alternative understanding of social inequalities and of the institutions required to regulate social conflict. In a myth found in text known as Sutta Pitaka, they suggest that originally human beings did not have fully evolved bodily form, nor was the world of plant fully developed. All beings lived in the idyllic state of peace, taking from nature only what they needed for each meal. <clears throat> यानी ये कहता है कि देखो सोसाइटी जो है या चीजें जो है ग्रेजुअली इवॉल्व हो रहा है। तो शुरू में एक तरह से सबका प्रकृति पर बराबर हक था, सब लोग प्रकृति से उतना ही लेते थे जितना उनकी जरूरत हो, सिर्फ भोजन से पेट उनका भर जाए और जो जरूरत मिनिमम हो वो जो नीड बस फुलफिल करना, ग्रीड नहीं। However, there was a gradual, uh, gradual deterioration of this state as human being became increasingly greedy, vindictive and deceitful. यानी कि जो ग्रेजुअली चीजें था कि वो शुरू में क्या लेते थे कि आप जितना जरूरत है उतने लिए, लेकिन आदमी फिर क्या हुआ, लालची होता गया और बहुत सारी चीजों को जमा करता गया। What if we were to select a certain being who should be wrathful, then indignation is right. Who should ensure that which should rightly be censored and should banish him who deserves to be banished. We will give him in return a proportion of the rice chosen by the whole people. He will be known as महासमाता, द ग्रेट इलेक्ट। यानी कि देखो कहीं ना कहीं रूल्स तो होना चाहिए कि चीजों को डिवाइड किया जाए, इंस्टीट्यूशंस कैसे बना कि जिसके पास जमा हुआ तो कुछ लोग हैं जो कि अपना प्राप्त करने के एबल नहीं होंगे, तो उनको भी ये डिवाइड किया गया। अब है हिस्टोरियंस एंड द महाभारता। तो ये देखो महाभारत के स्टोरी के बारे में है कि ये चीजें बताते हैं कि जो भी चीजें रचना हुई, जो ऑथर्स, जो चीजें लिखी गई, तो हिस्टोरियन किस ढंग से कुछ आधार लिया कि सबसे पहले कि किस लैंग्वेज में लिखा गया। तो जनरली संस्कृत को शुरू में ये देखें, संस्कृत को मोस्ट ऑथेंटिक माना गया, लेकिन नो डाउट अदर लैंग्वेज को भी पढ़ा गया, जैसे प्राकृत, पाली, तमिल, ये सारे लैंग्वेज को भी पढ़ा गया। तो पहला देखा गया कि लैंग्वेज, कि किस लैंग्वेज में लिखा गया। दूसरा क्षेत्र देखा गया कि क्षेत्रीय असमानता कितना है और क्षेत्रीय समानता कितना है। ये तीसरा किसके लिए लिखा गया, किसने लिखा और किसके लिए लिखा। तो आप जो भी देखोगे, जैसे ब्राह्मण ने लिखा तो ब्राह्मण ने अपने सुविधा के अनुसार लिखा। अब जो नन ब्राह्मण ने लिखा तो वो उस चीज को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखा। तो जिसने लिखा तो लैंग्वेज, ऑथर, रीजन और किसके लिए लिखा गया और आ, किसने लिखा, ये सारी चीजें देखा जाता है। तो वही देखो ये महाभारत के बारे में है ना कि शुरू में आपका आ, ये था आ, कि आ, बहुत ग्रेजुअली धीरे धीरे करके बढ़ता गया। और इनफैक्ट जैसे देखो ये परहैप्स लेस देन एट टेन थाउजेंड, ये देखो जो है ना मैंने एट थाउजेंड बताया था, तो कुछ जगह एट थाउजेंड लिखते हैं, यहाँ देखो लेस देन टेन थाउजेंड लिखा है। तो पहले जैसे शुरू में जब कंपाइल किया गया महाभारत के बारे में कह रहा है, तो पहले लिखा गया तो एट थाउजेंड एक्सेप्टेबल जो बहुत सारे ग्रंथों में माना जाता है एट थाउजेंड, तो ये ऑब्वियसली इसने भी लिखा है कि less than eight thousand, less than ten thousand, यानी कि मैंने बोला ना कि एनसीईआरटी की ब्यूटी ये है कि जहां ये सर्टेन नहीं होता है तो बोलता है uh, कुछ अप्रोक्सीमेट चीजें या ऐसा लगता है। तो फिर उसके बाद ट्वेंटी फोर थाउजेंड, फिर फाइनली वन लाख तब महाभारत जाने, जाने लगा। और ये जो है ऋषि वेदव्यास इसको लिखे हैं। अब ये देखो आ, है कि द सर्च ऑफ कन्वर्जेंस, तो महाभारत कर रहा है कि like any major epic contains vivid descriptions of battles, forest, palace and settlements. In 1951-52, the archaeologist B.B. Lal excavated at a village named Hastinapur in Meerut. जो हस्तिनापुर जो पांडवों का राजधानी हुआ, सॉरी कौरवों का, और शुरू में कौरवों और पांडवों का कंबाइंड राजधानी हुआ करता था, लेकिन फिर बाद में कौरव जो थे वो हस्तिनापुर रख लिया और पांडव इंद्रप्रस्थ आ गए, लेकिन वहां मेन सेंटर वही था, तो उसको एक्सकेवेशन किया गया। ठीक है। Was this the Hastinapur of the epic? While the similarity in names could be coincidental, the location of the site in the Uttar Pradesh ये Uttar Ganga Doab where the Kuru kingdom was situated suggests that it may have been the capital of Kurus mentioned in the text. Lal found evidence of five occupational levels, of which the second and third are of interest to us. This is what Lal noted about the houses of the second phases. तो ये इन्होंने डिफरेंट फेजेस को स्टडी किया। अब ये चीजें हैं कि कुछ चीजें लगता है मिलता है और बहुत चीजें नहीं मिलता है। Was the description of the uh, city in the epic added after the main narrative had been composed, when after the 6th century BC urban centers flourished in the region, or was it a fight of uh, flight of poetic fancy which cannot always be verified by comparisons with other kinds of evidence. देखो कुछ चीजें जो लिखा गया तो वो बहुत सारी चीजें नहीं मिल रही हैं, तो ये अभी भी हिस्टोरियंस पता कर रहे हैं। Consider another instance. One of the most challenging episodes of Mahabharata is Draupadi's marriage with the Pandavas, an instance of polyandry that is uh, central in the narrative. If we examine the sections of the epic that describes this event, it is evident that authors attempted to explain it in a variety of ways. यानी कि देखो ये पॉलीएंड्री के बारे में कहता है कि यानी कि एक स्त्री जो होगी उसके मल्टीपल पति होंगे। अब ये जो हस्तिनापुर सिटी के बारे में जो वो उसमें है ये दिखाया गया है। अब ये देखो द्रौपदी का जो मैरिज होता है, तो द्रौपदी का जो मैरिज होता है तो उसमें एक टर्म्स रखा जाता है कि जो तेल पात्र में जो यानी कि ऑयल का टैंक है, नीचे देख करके ऑयल में देख करके और ऊपर मछली की आंख को जो भेद देगा उसी से द्रौपदी की शादी होगी। तो अर्जुन उसको भेद देते हैं। तो जब अर्जुन उसे लेकर के द्रौपदी के पास आते हैं तो वो लोग बोलते हैं कि हमने आज बहुत अच्छा भिक्षा प्राप्त किया है। तो द्रौपदी बिना देखे हुए बोलती है ऐसा है तुम सब लोग भाइयों में बांट लो। तो जब देखती है तो बोलती है ये तो तुम लोगों ने मुझे बताया कि ये भिक्षा है, तो अब बांटो तुम लोगों में अपने आप में। तो इसमें स्टोरी है कि दो नैरेटिव इसमें दिया जाता है कि एक तो ये बोला जाता है कि ऐसा है कि क्या पहले भी ऐसा कोई ट्रेडिशन रहा है, तो युधिष्ठिर बोलते हैं हाँ, गौतम कुल की एक कन्या थी जटिला, उसका विवाह भी सात ऋषियों से हुआ और राक्षसी भी, एक राक्षसी का भी नाम लेते हैं। फिर उसके बाद ये होता है कि कृष्ण मेडिटेशन करते हैं, वो बोलते हैं कि ऐसा है कि जो पांडव हैं वो इंद्र के पांच बेटे हैं। दूसरा ये जो इंस्क्रिप्शन है, दूसरा जो नैरेटिव है उसमें बोला जाता है कि ऐसा है कि जो द्रौपदी पहले जन्म में शिव जी से मांगती है वरदान कि हमें ऐसा पति चाहिए जो बहुत बलशाली हो, तो भीम सबसे बलशाली है, जो धनुष बाण चलाने में परशुराम जी के समान हो तो अर्जुन है, और वो नीति ज्ञाता हो तो युधिष्ठिर है, बहुत सुंदर हो तो वो नकुल है, बहुत सहनशील हो तो ये सहदेव है। तो बोला कि एक ही पर्सन में ये सारी क्वालिटी नहीं हो सकती है, तो इस वजह से इसके पूर्व जन्म का ये फल है।
नेक्स्ट है, present day historians suggest that the fact that authors describe a polyandrous union indicates that polyandry may have been prevalent amongst ruling elites in some point of time. At the same time, the fact that so many different explanations are offered to the episode suggests that polyandry gradually fell into disfavor amongst the Brahmanas who reworked and developed the text through the uh, century. यानी देखो ये बोला जाता है ना कि कहीं ना कहीं महाभारत में आज भी यदि ये चीजें हैं कि द्रौपदी के पांच पति थे तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो सोसाइटी में प्रिवेल था। यदि नहीं हुआ होता ना, ये डिफरेंट ऑथर्स का एक्सप्लेनेशन है, यदि नहीं हुआ होता, प्रिवेलेंट सोसाइटी में नहीं होता, तो क्या करते ब्राह्मण युधिष्ठिर ये द्रौपदी के चार और बहनों को भी पैदा कर दिए हुए होते स्टोरी में। अदरवाइज जैसे देखोगे आप रामायण में देखो, राम यदि चार भाई हैं तो सीता भी चार बहन हो जाती है, कहीं ना कहीं चीजें इस ढंग से। लेकिन क्या शुरू में तो ये पोलिएंड्री था, यानी बहु पति विवाह था कि एक स्त्री के कई सारे पति होंगे, लेकिन बाद में ये ट्रेडिशन खत्म हो गया और ब्राह्मणों ने इसको चेंज किया। Some historians note that while the practice of polyandry may have seemed unusual or even undesirable from the Brahminical point of view, it was and is prevalent in the Himalayan region. अभी भी कुछ जगह, ये मैंने बताया ना कि केरल, ये और आपके कुछ जो जगह है अभी भी स्मॉल लेवल पे, देखो मैट्रिलिनियल सोसाइटी कुछ जगह है और पोलिएंड्री कुछ जगह अभी है। तो मैट्रिलिनियल आपका जो मेनली मेघालय और कुछ जगह आपका केरल में है, और जो पोलिएंड्री है जो कुछ ट्राइब्स में अभी भी, उन ट्राइबल्स में जहां रिसोर्सेस कम है, तो सपोज कई भाई हैं तो कई भाई मिलकर के अलग अलग पत्नी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो कंबाइंडली उस चीज को ये रखते हैं। अब ये है dynamic test. The growth of Mahabharata did not stop with the Sanskrit version. Over the century, versions of the epic were written in a variety of language through an ongoing process of dialogue between peoples, communities, and those who wrote the text. Several stories that originated in a specific regions or circulated amongst certain people found their way into the epic. At the same time, the central story of the epic was often retold in different ways, and episodes were depicted in a sculpture and painting. They also provided themes for a wide range of performing arts, plays, dance, and other kinds of narration. तो कह रहा ना कि जो महाभारत है वो एक लंबे, शुरू में ही हजार साल का जो ट्रेडिशन, हजार साल में ये कंपाइल हुआ, तो डिफरेंट चीजें इसमें ऐड की गई, लेकिन जो कोर इशू रहे मोर और लेस सब में रहे। बट अदरवाइज चीजें हर कोई नैरेटिव, जैसे अभी देखो महात्मा गांधी ने भी गीता पे लिखा, बाल गंगाधर ने गीता रहस्य लिखा, तो हर टाइम में हिस्टोरियंस जो हैं, जो इंटरेस्टेड पीपल हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट स्टडीज करके और डिफरेंट डिफरेंट चीजों को ऐड करते गए। ये एक महाश्वेता देवी के का एक नैरेटिव है महाभारत का। महाश्वेता देवी बंगाल की एक फेमस ऑथर रही हैं और वो नोबेल प्राइज के लिए भी कई बार नॉमिनेट हुई लिटरेचर में अनफॉर्चुनेटली उन्हें मिला नहीं। तो ये एक नैरेटिव बताती हैं कि जिसको कि किसी ने नैरेट नहीं किया। तो ये बोलती हैं कि जो कुंती है, तो महाभारत में ये स्टोरी मेंशन नहीं है प्रॉपर, इसको ड्यू रिस्पेक्ट नहीं दिया गया, लेकिन ये महाश्वेता देवी बोलती है कि जब पांडव जो लाख लाक्षागृह जो षड्यंत्र था उसमें पांडव जल गए, जल जाना था, यानी कि कौरवों के अनुसार पांडव जल गए, लेकिन क्या हुआ कि जिस दिन इन लोगों को, पांडवों को पता चल गया था कि ये लाख का घर है और हमें यहाँ से निकलना है, तो उन लोगों ने क्या किया कि लास्ट नाइट जिस दिन इनको आग लगा करके निकलना था बाहर, सुरंग जब खोदा गया तो इन लोगों ने बहुत सारे ब्राह्मणों को भोजन पे आमंत्रित किया और एक निषाद फैमिली को भी आमंत्रित किया। तो एक निषाद फैमिली में पांच बेटे थे और एक उसकी माँ थी। तो ये पांच, इधर भी पांडव के भी पांच बेटे और एक माँ थी, उधर भी निषाद जो आमंत्रित किया गया था उसके भी निषादी के पांच बेटे थे और वो माँ, तो ये छह लोग। अब उन लोगों को क्या है, पांडवों ने शराब पिलाया, मदिरा पिलाया, जो मदिरा, और पी करके वो बेहोश हो गए। अब बेहोश हो गए तो सारे ब्राह्मण तो अपना अपना चले गए। अब क्या हुआ, निषादी और उनके बेटे वो वहीं रह गए, वो बेहोशी अवस्था में मदिरा में। अब पांडव जो है वो वारणावत के मकान में जो लाक्षागृह था उसमें आग लगा करके निकल गए। अब जब निकल गए तो क्या हुआ कि ये पांचों तो जल गए। तो कुंती बाद में कहा जाता है कि कुंती स्टोरी जंगल में जब कुंती वानप्रस्थ हुई कि एक सर्टेन टाइम बाद वो जंगल में चली गई, जब उनका पुत्र युधिष्ठिर राजा बन गया प्रॉपर तरीका से, जब महाभारत युद्ध खत्म होने के बाद उनका पुत्र राजा बन गया, तो ये कुंती जंगल में चली गई। तो स्टोरी सुनाती थी। तो स्टोरी सुनाने में एक जो आपकी निषादी थी, तो निषादी वो रेगुलर आकर के कुंती की स्टोरी सुनती थी। तो उस कुंती की स्टोरी में एक दिन जंगल में आग लग जाता है, तो उस जंगल के आग में निषादी बोलती है कि आ, आपको ये ध्यान है ये आग का और कभी पहले लगा आपके जीवन में? बोलती हाँ। बोलती ऐसा है कि उसमें से एक निषादी और पांच उसके पुत्र जल करके राख हो गए, आप उसे जानती हैं? तो बोले हाँ। बोले कि वो तुम तुम उसको कैसे जानते हो? तो बोले पांचों जो निषाद थे वो हमारे पति थे और जो निषादी थी वो हमारी सासू माँ थी, मदर इन लॉ थी। तो कुंती फिर ये आग जब लग जाता है तो कहा जाता है इस स्टोरी में जो महाश्वेता देवी नरेट करती है तो उसमें बोलती है निषादी तो वहां से चली जाती है आग लगने से, भाग जाती है अपनी जान बचाने के लिए, लेकिन कुंती वहीं बैठ करके ये जल जाती है कि हम जो पश्चाताप, जो हमसे गलती हुई उसका पश्चाताप करने का यही एक तरीका है। तो ये आपका मेजर टेक्सचुअल ट्रेडिशंस है कि कब कब क्या हुआ। तो 500 बीसी में अष्टाध्यायी द्वारा पाणिनि लिखा गया, तो संस्कृत का एक फेमस ग्रामर है। 500 बीसी से 200 बीसी तो मेजर धर्म धर्म सूत्रा जो संस्कृत में लिखा गया। 500 to 100 BC early Buddhist text including the Tripitaka in Pali, 500 BC to 400 CE, तो ये रामायण और महाभारत इन संस्कृत में लिखा गया। फिर 200 बीसी से 200 सीई मनुस्मृति, ठीक है। फिर 100 सीई आपका चरक और सुश्रुत संहिता। तो ये आपके सारे ये डेट्स वगैरह को ये करोगे तो बहुत बार ये डेट्स का भी कुछ क्वेश्चंस जो एमसीक्यू आएंगे तो बहुत सारे चीजें जो है ना वो डेट से भी आपको एलिमिनेट कर सकते हो। जैसे है ना एमसीक्यू में कि कुछ क्वेश्चंस को आप डायरेक्ट सोल्व कर सकते हो और कुछ को आप एलिमिनेशन राउंड से सोल्व कर सकते हो। तो आप एलिमिनेशन राउंड से भी डेट के अनुसार भी कुछ चीजों को आप समझ सकते हो, तो इस डेट को भी ये करना चाहिए। फिर ये है स्टडी ऑफ महाभारत में ये जो आपका फोर्टी सेवन ईयर्स जो लगा ये कंपाइल करने में, जो थर्टीन थाउजेंड पेज का, जो थर्टीन थाउजेंड पेज का ऑथेंटिक बुक इन लोगों ने तैयार किया, ये डोजन्स ऑफ स्कॉलर्स मिल करके, तो इसको तैयार किया। फिर आपका ये है इसका ट्रांसलेशन, फिर 1973 में जो इसका ट्रांसलेशन इंग्लिश में, देखो ये ओरिजिनल जो संस्कृत में लिखा गया 47 इयर्स में लॉन्ग कंपाइलेशन में, और फिर उसके बाद इसको ये में आपका ट्रांसलेट इंग्लिश में किया गया। I hope you enjoy this session और कंटिन्यू बने रहें। अच्छा लगता है तो लाइक करें और कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।